दोस्तों नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त Deepak Bhambri. दोस्तों आप लोग बहुत अच्छे से जानते हैं हम उस देश के वासी हैं जिस देश पर मुगलों ने आक्रमण किया और उस समय हमारे देश के लोगों ने क्या किया। हमारे देश के लोगों ने हथियार उठाए, हमारे देश के ऊपर अंग्रेजों ने आक्रमण किया, अंग्रेजों ने शासन किया और पूरा भारतवर्ष इकट्ठा हो गया। पूरे भारतवर्ष ने हथियार उठाए, हथियार उठाए, हथियारों से इस, इस जंग को जीता। दोस्तों एक बार फिर चीनी आक्रमणकारी कोरोना वायरस ने मेरे और आपके देश पर आक्रमण किया है। इस समय फिर जरूरत है हथियार उठाने की, फिर इकट्ठे होकर, एकजुट होकर हथियार उठाने की। और इस बार आपका जो हथियार है वो है ये। इस बार जो आपका हथियार है वो है ये। ये हथियार उठाइए और अपने घर की सफाइयों में लग जाइए। घर से बाहर निकलने की जरूरत नहीं है। इस समय आपकी जो मदद करेंगे वो ये हथियार करेंगे। दोस्तों आप में से हर इंसान जानता है कि ऑस्ट्रेलिया के जंगलों में आग लगती है, अमेज़न के जंगलों में आग लगती है। आपको पता है जब वो उन जंगलों में आग लगती है तो कौन बचता है? हाथी सबसे ज्यादा ताकतवर, शेर, बाघ, चीते इतने ताकतवर, तेंदुए इतने ताकतवर, मगरमच्छ इतने ताकतवर जीव, ये सब के सब उस आग में जल के मर जाते हैं। आपको पता है बचता कौन है? बचता है सिर्फ चूहा, क्योंकि उस समय वो चूहा अपने बिल में दुबक कर, छुप कर बैठ जाता है और आग के बुझने का इंतजार करता है। बाहर नहीं आता, इंतजार करता है उस आग के बुझने का। दोस्तों ये वक्त है कि हमको भी इस आग के बुझने का इंतजार करने तक अपने अपने बिलों में दुबक के बैठने की जरूरत है। मत बनिए शेर, मत बनिए हाथी, मत बनिए चीता, बनिए चूहा, क्योंकि इस समय अगर आप चूहा बनके अपने घर में दुबक के बैठे तो आप बचेंगे, तो आप जिंदा बचेंगे। और अगर आपने शेर बनकर दहाड़ने की कोशिश की, आप मारे जाएंगे, ये आप जानते हैं। दोस्तों ये वक्त है चुपचाप अपने घर में बैठने का। शेर मत बनिए, अपने आप की दादागिरी मत दिखाइए, घर में बैठिए और इन हथियारों का इस्तेमाल कीजिए। अपने घर की सफाइयों में अपना टाइम बिताइए, किताबें पढ़िए, म्यूजिक सुनिए, बच्चों के साथ खेलिए, वाइफ के साथ खेलिए, पेरेंट्स के साथ खेलिए, खूब बातें करिए, लेकिन घर में बैठिए, क्योंकि कोरोना से अगर जीतेंगे तो जिंदा बचेंगे और अगर कोरोना से हार गए कुछ नहीं हो सकता। एक बार फिर कह रहा हूं, इस समय इस कोरोना रूपी आक्रमण से बचना है तो सिर्फ आपको घर में बैठना होगा, घर में बैठना होगा, सिर्फ घर में बैठना होगा। और एक बार फिर कहना चाहता हूं, सिर्फ घर में बैठना होगा। Wish you all the best, thank you very much, जय हिंद।